नमस्कार मैं हुआशना आप देख रहे हैं प्राइम टीवी वक्त हो गया है हर शहर प्राइम रिपोर्टर का प्रधार मंत्री नरेद मोदी या बुद्धुवार को अपनी दो देशों की यात्रा के पहले चरण में पोलाइन पहुंचें यहां भारती समुदाय ने उनका विशेश गर्म जोशी और उत्साह के साथ स्वागत किया साथी अपने संबोधन में उन्होंने भारती समुदाय को उनके गर्म जोशी भरे स्वागत के लिए धन्यवाद दिया और इस बात पर प्रकाश डाला कि पिछले 45 वर्षों बे किसी भारती प्रधान मंत्री की ये पहली यात्रा थी और वो भारत पोलाइन समुदाय को मजबूत करने के लिए काफी ज्यादा उत्सुक हैं प्रधान मंत्री नरेन मोदी ने 2022 में रूस यूक्रेन युद्ध छिड़ने पर भारती चात्रों को दिये गए समर्थन के लिए भारती समुदाय को भी धन्यवाद दिया तो ही मुख्यमंत्री योगी आदितनाथ आज सहारनपूर मुजफ़न अगर और दिल्ली दौरे पर रहेंगे मेरा पूर उप्चुनाओं को देखते हुए सीम का ये महत्पूर दौरा रहेगा मतादे की सहारनपूर में दोपहर बारा बच कर दस मिनट पर सीम योगी आदितनाथ जन प्रतिनिद्यों के साथ एक बैठक करेंगे और एक से दो बज़े के बीच विकासकार और कानून मेवस्था की समीक्षा भी करेंगे वही तीन बज़े मुजफर नगर के बी आईटी मीरापूर में रोजगार मेले में नियुक्ति पत्रों रिड़ वित्रण टेबलेट और स्मार्ट पोन भी छात्रों में वित्रण करेंगे इसके बाद जन प्रतिनिद्यों के साथ करीब आधा घंटे तक बैठक करेंगे बतादे ही सीम योगी आधितनाथ का उप्चुनाओं को लेकर ये दोरा काफी एहम माना जा रहा है जिसमें आज शाम को छे बज़े सीम योगी आधितनाथ आज दिल्ली के लिए भी रवाना होंगे इससे पहले उप्चुनाओं से पहले वो पश्चिमी यूपी पे दोरे पे निकले हैं ये दोरा काफी एहम माना जा रहा है आज रोजगार मेले का आयोजन किया गया है मुझपन अगर में रोजगार मेले का आयोजन किया गया है जिसमें बता दे कि वो छात्रों को स्मार्टफोन, मुबाइल, लैप्टॉप वित्रण करेंगे इसके साथ रिड़ वित्रण करेंगे साथी साथ छात्राओं का मनोबल भी पढ़ाएंगे उप्चुनाओं को लेकर युवाओं को अपनी ओर ये सीधा साथने का एक तरीका है सियम योगी ने उप्चुनाओं को लेकर पूरी तरीके से तैयारियां कर ली है भाश्पा को सियम योगी आदितनाद से उप्चुनाओं को लेकर काफी उमीदे जताई चारी है बता जा रहा है कि उपचुनाओं को लेकर पूरा दमखं स्यम योगी आदितनाद के कंधों पर ही आ गया है जिसमें सीधा सीधा युवाओं को साधनी का कारी किया जा रहा है जिसमें शहर शहर रोजगार मेले लगाय जा रहे हैं बता दे कि आज मुजफ़न नगर में भी रोजगार मेला लगा है जिसमें पचास नीजी कंपनियां पड़ी कंपनिया आएंगी और छात्राओं में रोजगार सम्मिलत करेंगी आपको बता दे कि छात्राओं को रोजगार देने के लिए रोजगार मेले कायोजन किया जा रहा इसमें सीम योग्याद इतनाथ शिर्कत करेंगे साथी कुछ छात्राओं को टैबलेट और स्मार्ट फोन भी बाटनेंगे इसके साथ रोजगार भी इसमें कुछ छात्राओं को दिया जाएगा बतादे कि इस रोजगार मेले में पचास से ज़्यादा कंपनिया आएंगी जिसमें रोजगार मेले दिये जाएंगे तो इन ग्यानवाबी परिसर में वजगाने का एसाई सर्वे कराने की मांग को लेकर दाखिल याचिका पर इलहबाद हाई कोट में आज सुनवाई होनी है बतादे कि दोपहर दो बजे जस्तिस रोहित रंजन की बेंच में ये सुनवाई की जाएगी बतादे कि सर्वे की मांग की याचिका राकिय सिंग के ओर से हाई कोट में दाखिल की जगे है तवहीं UP पुलिस आरक्षिक भरती परिक्षा को लेकर बैठक सीम आवास में बतादे कि परिक्षा की तयारियों को लेकर बैठक की जाएगी डीजीपी प्रुशान कुबार, यूपी पी आर बीपी अध्यक्ष राजीव कृष्णा मौजूद रहेंगे इसका लावा एडीची एलो अमिताब यश्ष भी वहाँ पहुंचे मुखेवंद्री आवास अब तक की तैयारी के लिए स्यम को करा रहे है ओगर 23 अगस से होगी यूपी पुलस आरक्षी भरती परिक्षा जिसमें 23, 24, 25, 30 और 31 तारीख को ये परिक्षा होनी है ये बड़ी अपडेट आपको बना दे कि अब तक की तैयारी से स्यम योगी आदितिनात को आउगत करा आच आ रहा है 23 अगस से यूपी पुलस आरक्षी भरती की परिक्षा होनी है ये तारीखे हैं 23, 24, 25, 30 और 31 तारीख रखी गई है जिसमें ये परिक्षा होनी है यूपी पुलस आरक्षी भरती परिक्षा को लेकर ये एहम बैठक हो रही है जिसमें सारी परिक्षाओं को लेकर क्या-क्या निर्देश दिये जा रहे हैं स्यमोग यादे तनाथ ने दिये हैं जाने इसमें प्रशानकुमार आरक्षी राची एडिची यहलोव मिताब यर्ष भी मुख्यमंत्री आवास पर इस बैठक में शामिल होने के लिए आप पहुंचे हैं हपते की तैयारी से सभी ने स्यमोग यादे तनाथ को अवगत कराया है बदादे कि परिक्षा को पूरी तहस से अच्छे से कराने की निर्देश दिये गये हैं यह परिक्षा 23 अगस्त से शुरू हो जाएगी जिसकी तारीखे रखे गई है 23, 24, 25, 30 और 31 अगस्त को यह परि बैठक हो रही है स्रिया मावास पर परिक्षा की तैयारियों को लेकर समीक्षा की जाएगी और उस्टे निर्देश भी दिये जाएंगे इस बैठक में डीजीपी प्रशांत कुमार यूपे पी आर्बी में अध्यक्ष राजीव प्रिश्णा भी मौजूद रहेंगे इसे पर आगे चानकारी देने के लिए हमारे समध आता अभी नों हमारे साथ जुड़ चुके हैं अभी नों काफी एहम बैठक मानी जारी है बता दे कि ये भरती परिक्षा को लेकर है जो 23, 24, 25, 30 और 31 अगस्त को होनी है तो क्या-क्या निर्देश दिये गया है परिक्षा परिक्षा को लेकर परिक्षा हुई थी तो इसका जो पेपर है वो लीख हो गया था जिसके बाद उत्तरप्विद्य सरकार ने इस परिक्षा को रद्द कर लिया था लेकिन इस बार इस परिक्षा को सकुशल कराने के लिए पुलिस जो है वो सतर्स मोड पे हो लगातार सोचल मीडिया पर जो खबर है वो यही है कि तमाम जो सीनियर अधिकारी हैं वो आज इस बैठाग मे मौजू रहे और जो कल से परिक्षा सुरूर है इसको सफलता पुर्वक कराने के लिए सरकार और अधिकारी जो है वो लगातार जुट गये हैं और किसी बिस्टिती में इस बार परिक्षा पत्र लीक नहों पाई इस बात की लगातार सरकार योड़ से कोशिस की जा रही और सफलता पूरा सुचारू रूप से परिक्षा कराने का प्यास किया जा रहा है जैसे की लगतार या रोप लगे रहते हैं कि भाजपा के राज्य में पेपर लीक के मामने सबसे जादा आते र है और चुनाओं के पहले विपक्ष ने इसको एक बहुत बड़ा मुद्दा भी उठाया जब राहूल गांदी ने अपनी भारत जुड़ो यात्रा यूपी से निकाली तो उन्होंने भी इसका जिक्र किया था तो निश्ची तूप से दिखिए इस बार जो सरकार है वो पे आपका बहुत बहुत थन्यवाद